शहर में आज फिर से हुई कटे सिरों की बारिश ये खबर सबसे पहले हमने आप तक पहुंचाई थी एक बार फिर लेकर आ रहे हैं आपके सामने ब्रेकिंग निउस उन दोनों प्रस्थर्टिक चहरों की शिनाक्त हो चुकी है राजू सोनी और मोहन कालिया और अचंबे वाली बात तो ये है कि इन दो व्यक्तियों की भी हत्या हो चुकी है पुलिस का मानना है कि ये हत्याईं भी खोबडी तोड नहीं की है या दिलातें आपको कि केड़ी पाठक के मुवक्त किल परिवर्तन कुमार को कल ही जमानत पर छोड़ा गया था क्या परिवर्तन कुमार ही है खोबडी तोड जानने के लिए देखते रही है फास न्यूज मैंने कोई खुन नहीं किया है कोई खुन नहीं किया मैंने मैं तो शीर्टी live कैणा देखने बाबाजी के चरणों में माथा टेखने और दो को दस और मैं तो कली जमानत पर छूटा हूँ तो फिर मैं उनका प्रोस्थेटिक चेहर कैसे बना सकता हूँ हो सकता है आपने ये चेहरे पहले से बना के रखिया नहीं, नहीं, केडी जी मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया, यकीन कीजिए मेरा तो फिर तुम कटना स्थाल पर क्या कर रहे था वो तो आप ही ने मुझे बुलवाय था उदर मैंने? हाँ आप ही का फोन आया था, आपने कहा कि कोई इंपोर्टन सबूत मिला है और जिसके लिए मुझे माजी वारी के सेक्टर नंबर तीन में पहुचना होगा ये बा, उन्ते नंबर से फोन आया था? लेंडलाइन नंबर से किया था और मैंने आपसे पूछा भी कि आपने मोबाइल से फोन क्यू नहीं किया तो आपने कहा के शायद असली खुनी आपका फोन टेप कर रहा हो और आपने ये भी कहा के मेरी जान को खत्रा है अच्छा तो लगता है असल अत्यारे ने आपको फोन किया शड़े अंतर रफ्च रहा है कोई देखता हूँ मैं सर्थ पीके से कुछ पता चला? नहीं यहाँ पता लगाना है तुम दोनों को वो भी कल अजालत समाप थोने से पहले योरॉनर अगर परिवर्तन कुमार जी को हमने बेल पर ना छोड़ा होता तो आज राजू सोनी और मोहन कारिया दोनों जिन्दा होते योरॉनर एक बार फिर मेरे मोख खिल परिवर्तन को हत्याओं के आरोप में फसाया क्या है ये हत्याओं इन्होंने नहीं की सत्य तो ये है कि किसी व्यत्ती ने PCO से मेरा नाम लेकर इन्हें फोन की घटना स्थल पर बुलाया जब ये घटना स्थल पर पहुँचे तो वहाँ राजू और मोहन के शव पहले से पड़े हुए मिस्टर पार्टर फिर उस फून से सनीवी हतोडी का क्या जो मिस्टर परिवर्तन के हाथ से बरामत हुई थी उस वाद चलिए मान लेते हैं कि PCO से आपका नाम लेकर आपके मुवक्किल को किसे ने कॉल किया तो इनके मुबाइल फोन में वो रेकॉर्ड्स ओंगे आपने वो रेकॉर्ड्स निकल भाई यह आपके दफ्तर में कॉपी भिजवाई थी लगता है आपके हाथ लगी नहीं Your Honor, सुची के अनुसार, जाच के अनुसार, Your Honor माजी वाडी के सेक्टर नंबर 3 के PCO से वो फोन किये गए थे सरवब रतम 6 बजे मेरे मुखिल को फोन करके वहाँ बुलाया गया उसके पस्चात उसी PCO से मोहनर राजू को भी 6 बज कर 10 मिनिट पर फोन करके उस स्थल पर बुलाया गया Your Honor, यह हाजसा, यह हत्याएं आठ और साड़े आठ के बीच में हुई ए पोस्टमर्टम रिपोर्ट के अनुसाद Mr. Kedy, तुम्हें जो भी कहना है, साफ-साफ कहो Your Honor, मेरा ऐसा मानना है कि किसी ने बड़ी चतूरता से इनों को वहाँ बुलाया और यह हत्याएं की और उसके आरोप में मेरे मोखिल उपसाया What nonsense Mr. Parton, यह भी तो हो सकता है ना, कि वो कॉल खुद बखुद परिवर्तन कुमार नहीं किया हाँ, वो संभव होता, संभव होता अगर मेरे मोखिल उस समय शाम के 6 बजे श्रीडी से मुंबई यात्रा न कर रहे होते Your Honor, मेरे मोखिल उस समय श्रीडी से मुंबई यात्रा कर रहे थे Comfort Travels के बस नंबर MH06443 में Your Honor, इनकी बस था, थाने टोलना का पर थी सबस्ट अगर ये उस समय बस में थे, तो फिर माजी वाडी के सेक्टर नंबर 3 से कैसे फोन कर सकते Your Honor, पिछली सुनवाई में मैंने एक प्रश्ण पूछा था, जिसका उत्तर अब भी हम खोज रहे प्रश्ण ये था कि अन्त था क्यों और किसने हलिकाप्टर से पैरशूट द्वारा वो तो नखली खुपड़ी तर्ती के और भेजे नो, नो, मिस्टर पाथ, आप फिर से मिस्टर जिंदल की तरफ मत बढ़े He's got no connection in this case इस समय में ये बताना चाहूँगा अदालत को कि उस हेलिकाप्टर में श्री राजकुमार जिंदल की अतिरिक्त भी कोई था केड़ी इस बार में उम्मीद करता हूँ कि जिस पर तुम अंगली उठाओगे उसके खिलाफ तुमारे पास पुक्ता सबूत होंगे सत्यक की होज चल रही है यहां निवेधन करता हो कि थोड़ी प्रतिक्षाद है इस्कीज में मैं येस गुद मॉर्णी हम लोग हारगडी निउस चैनल से आएं हम आपके कुछ इंप्लोईस का इंटिव्यू लेना चाहते हैं आप लोग के पास अपॉन्मेंट लिटर है अपॉन्मेंट लेटर तो नहीं है दिन आम सॉरी दिन आपन में लेटर के आप किसी से मिलने ही सकते हैं प्लीज मैं हो गया थैंक यू चल रह थैंक यू थैंक यू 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 अपनों। यू बोलता है आपना एकडम सीडी आज़े बोले तो अज का जमान आए बोले तो आपको मालूं यू निसे आदाने निकलेए निकले एंक लें तो निते ज़ी करना मंगता है समझे ना? बढ़ू, तु कहावत तु सीदी बोल कांदा नहीं होता, घी होता है आरे वरून भाई, आपको मालूम घी कांदे से जाधा चस्ता है युक्तो कांदे के दो वांदे हैं इसने बोला पुन्ने प्लीश, प्लीश रमन पका मत प्लीश, एक काम करो आप अपने सीदेर से जाओ आप उन अपने टेडरे से जाता है वाले तो जैराम जी की Your Honor, मैं शमाज आता हूँ कि किसी कारणवश मेरे सहायकों को यहाँ पोचने में विलंभ हो रहा है अदालत का समय इनश्ट हो रहा है वैसे भी लंच टाइम हो चुका है इस केस की सुनवाई लंच ब्रेक के बाद जारी रहेगी तकेसी तट्चा यहाँ काका यू प्यू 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 वैख वरुश वरुश किने वरुश तु मेरे पीछे पीछे क्यू आया वरुश वरुश सब्सक्रों नहीं कुछ बोलाना वरुश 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 कुछ वाँ प्यू Mr. KD क्या बात है आपके सहाया कभी तक आय नहीं पदा नहीं क्यों रहे इतना विलंब हो रहा है यह रॉनर हम अलरी दो घंटे यहां पर बेस कर चुके इस्क्यूज मी यह रॉनर यह रॉनर मैं श्री राजकुमार जिंदल के विमान चालक उमेश चक्रापानी को कटखरे में बुलाने के अनुमाती चाहता हूँ अनुमाती है उमेश जी गृपया अदालत को बताईये कि यह जो स्री राजकुमार जी का हलिकॉप्टर आप उड़ाते थे वहाँ यह पाइलिट ड्रॉप सिस्टम यह यंतर यह क्या होता है वो सिरफ एमर्जनसी में यूज किया जाता है तो हेलिकॉप्टर के अन्यया यात्री जो होते हैं उन्हें इस बात की भनक नहीं लगते जी साथ आप बिलकुल सही है सही वेतन पाते थे फिर वचानक आपने इतनी अच्छी नौकरी छोड़कर राजकुमार जी की छोड़ी सी हेलिकॉप्टर वाली नौकरी क्यों लिए एक्चुली आपके पास उत्तर नहीं है मेरे पास उत्तर है मैं देता हूँ यारोनर जैसा कि मैंने कहा एक विख्याद एरलाइन्स के लिए उमेश जी अंतर आश्ट्रिय उरान भरते थे एक उरान के समय ये मदिरा का सेवन कर रही थे उस विबान को जब जमीन पर उतारने का समय आया ये प्रॉपर लैंडिंग कमांड्स देना भूल गया रोनर चूक हो गई इनसे विबान दुरगटना ग्रस्त हो सकती थी सारे यात्रियों की जान जा सकती थी अंति मिश्याण पर इनके सहे विबान चालक ने परिस्तिती को संभाल लिया ये जब एरलाइन्स को इस बात की जानकारी हुई तब इनहें अपनी नोकरी से हाथ धोना पड़ उस केस के जज ये रोनर आदेश चोधरी जीत प्रश्त ये उड़ता है ये रोनर की मनसुक महत राजू सोनी और मोहनकारिया से इनकी क्या शतुरता थी, क्या बैर था इनके मन में उनके लिए, क्या उदेश ये था आपका, उनके रत्या करने का प्रश्णक उत्तर ये है ये रोनर की 14 अगस्त को इन्होंने मोहनकारिया जी की दुकान से पांच तोला सोना खरीदा और दूसरे एदिन उनके दुकान पर लोटे और उन पर ये आरोप लगाया कि उन्होंने इन्हें नकली सोना बेचा इसी बात को लेकर वाद विवाद मंसुख भाई और राजू की मदद से इन्हें मार कर पुलीस की दुकी देगा दुकान से बाहर किया तक कह रहा हूं मैं ये I mean ये सब हुआ था बट वो तो बस एक छोटी सी बहस थी चोटी सी बहस थी आप शराब के नशे में दुथ उनके दुकान पर गए उन पर जली सोना बेचने का आरोप लगाया उन्होंने आपको मार कर वहां से बखाया आपने उन्हें जान से मार देने की धमकी दी थी ये चोटी बहस थी मैं मानता हूं कि उस दिन मुझे उन चारों पर बहुत गुस्सा आ गया था पर उनका खून मैंने नहीं किया और नहीं माने अपने हेलिकॉप्टर सो उनके नकली से नीचे बेजे जूट बोल रहे हैं मैं सच बोल रहा हूं। उन दो रोज जब हाथ्शा हुआ था मैं हाथसा हूं कि था ही नहीं था है जमा चाहता हूँ आप हलेकॉप्टर में नहीं थे कार्थ रेजिस्टर में तो आप ही के अस्ताक्शर थे मैं सिरफ साइद का ने अरोडोम गया था उसके बाद मैं हेलिकॉप्टर तग भी गया था पर हेलिकॉप्टर में मैं नहीं, मेरा सिस्टेन गया था यानि कि जिस दिन जिन्दाल जी का हेलिकॉप्टर उस जगा से गुजरा जहां वो पैरिशूट के जरिये कटे हुए सर नीचे फैके गए था उस दिन ना ही जिन्दाल जी और ना ही उनकी पाइलिट दोनों में से कोई भी हेलिकॉप्टर में नहीं था प्रशनी ये उठता है रॉनर कि अगर उमेश जी और राजकुमार जी दोनों हेलिकॉप्टर में यात्रा नहीं कर रहे थे तो कौन कर रहा था भूशन जी, उमेश जी का ऐसा कथन था कि उनके स्थान पर उस दिन हेलिकॉप्टर की उड़ान आपने भरी थी, सत्य है यह बाद? देखे भूशन जी, आपको जो भी कहना है, बेज जुजक कहिए, किसी से डरने की कोई ज़रूरत नहीं है मुझे अपने केरिद की चिंता सी, मैं एक ट्रेइणी पैलεॉलोट और मेरे लॉंट भी नहीं हूं राप, मुझे लाइसेश नियुस नुच्ता से दिककत क्या है? मेरे पापा हुए गैंसर है, उनके टीटमेंट का कच्छ और मेरे फ्लाइंग आवट का कच्छ दोने एक साथ नहीं हो सकती इसलिए मैंने उमेजी से रगस्ट की थी कि मुझें की जिगा फ्लाइंग करने दीज़े ताकि मैं अपने फ्लाइंग आवट जमा कर सको और जल्दी जल्दी लाइसे पा सको और जल्दी से कमा सको और एक पापा का इलाज अच्छे से करवा सको Your Honor, उमेज जी को भूशन जी की जरूरत थी और भूशन जी को उमेज जी की लेकिन इन दोनों का इस मुर्डर से क्या लेना देना यह अदालत कल तक के लिए मुल्तवी की जाती है The court is adjourned Sir, हम सब जानते हैं की PK इनोसेंट है लेकिन हम उसे बचाएंगी कैसे पड़क जी पहले आप यह सोची के अपने आपको बचाएंगी कैसे मैं अपने आपको कैसे बचाओं का क्या हर्ण बैठी है तो से ही बैठ के समझाई है तो से ही क्या बोल रहे हैं यह देखें अपकी जान को खत्रा है पड़क जी आपको कुलिस सुरक्षा की अवशकता है अधिंक यू नीड टो रिलाक्स बवर साम यह तक मेरी सुरक्षा का प्रश्न है वै अपनी सुरक्षा स्वयम कर सकता हूं वैसे एक हद तक तो यह प्रवानित हो चुका है कि परिवरतना त्यारा नहीं है यह, यह कोई और है वी व्यक्ती मुझे डराने का प्रयास कर रहा है पड़क जी आपको जो सोचने आप सोची है लेकिन हमारा कर्तव है कि आपको पुलिस प्रोटेक्षान देना है और आपको लेना पड़ेगा अगर कल उठके आपको कुछ हो जाता है तो हमारे डिपार्मेंट का ही नाम खरापो का दिए यह करन तो समझ में आ रहा है मुझे आपके बांद सम्मान और प्रतिष्ठा का प्रश्ण है तो आपकी बात दुमानने बड़ेगी मझे अंदर आईये आज से यह आपके साथ रहेंगी तो समझ भी नहीं आ रहा है कि आपका नकली सर किसने बनाए क्या हो गया तुझे? क्या ढूंड रहे हैं? बॉस आपको आपके पठ्चाई ढूंड रहे हैं पठ्चाई अभी ने बॉडिगार्ड को ढूंड रही है उसे कहा था बाहर खड़े रहने को उसे डून ग्यों रहा है तो? नहीं नहीं बोस आपके उसी टाइम पस्स करने रहा था काम नहीं है तो मैं काम देता हूं तो जाओ तुम दोनों जाकर पुता लगाओ मेरा नकली सर किसने बनाया था मैं जाता हूँ बूशन के दरवर हूँ, उन दोनों वही मिलना मुझे, क्या? क्या? मैं भी जाओंगा कहां जाओ गई? जहां आप जा रहें अच्छा, मैं तो शोचा ले जाओंगा, तो क्या करें गया? पहले मैं जाओंगा, जाके चेक करूँगा उसके बाद आपका इंतिजार करूँगा हर 30 सेकेंड मैं दरवर आपका दस्तक दूँगा अगर आपका जवाब नहीं मिला तो दरवर तोड दूँगा दरवादा तोड़ देंगा इस समय मैं शोचाले तो जा नहीं रहा मैं तो भूशन के घर जा रहा हूँ लेगी चलने में चलने की क्या सुरूँ, मैं गाड़ी में जा रहा हूँ, अब बेट जाए गाड़ी में नहीं केडी सर्गा फोन है यह सर्व उशन का गहर बंद है ठीक है सर्व, हम अभी वहाँ पहुंचते है चल केडी सर्व ठीक है? केडी सर्व ठीक है? केडी सर्व ठीक है? मेरा अंग रक्षक, अंग बक्षक कहा से बन गया? पीके ने जिंदाल के दादा जी का पुतला भी बनाया था जब मैं इंवेस्टिकेशन करने उनके ओफिस गया था तब एंट्रेंस पर ही था सर्व उस पे भी पीके का लोगो लगा हुआ था आजी का पुतला क्यों बनाया? हाँ ये बात सच है कि मुझे तीसरा ओडर भी मिला था आपका प्रोस्थेटिक चेरा बनाने के लिए लेकिन जब आदेज जी और मनसुब भाई का खोन हुआ और पुलिस ने मुझे गिरिफतार कर लिया और आप ने मेरा केस लिया तो मैं डर गया और थोड़ा स्वार्त्य बी हो गया कि अगर ये बात में आपको बता दूनगा तो शायद आप मेरा केस नहीं लड़ेंगा और कुई बात है जो आपने मुझे सचे पाया और कुछ भी नहीं है जो मैं आपसे चुपा रहा हूँ वो जिंदाल साब के दादा जी का मुख भी आपने बनाया था नहीं फिर जूड बोल रहे हैं आप तो फिर देखे इस पुतले के बीचे पीके क्यों निखा हुआ है हाँ ये तो मैंने ही बनाया लेकिन मुझे तो ये अब पता चल रहा है कि ये व्यक्ति उनके दादा जी है मैंने अपने केरियर में हजारों चेहरे और पुतले बनाये लेकिन मैंने कभी उनकी पैचार नहीं पूछी किसी से भी ये जो काम तुम करते हो ये काम तुम्हारे पास आता कैसे है इस्तिहार देते हो अकबार में यहां कोई अतिहाल लित्यादी है मेरा एक एजेंट है अजीत नागपाल वही ओडर लाता था पतले में मैं उसको 10% कमिशन देता था लेकिन वो आदमी बड़ा फ्लाट था कभी कभी क्लाइंट से मेरे नाम पर वो पेइमेंट वसूल कर लेता था और मुझे नहीं देता था और इस बात को लेकर हमारा जगड़ा भी हुआ था अजीत नागपाल जिंदाल का हेलिकॉप्टर और शक्तिशाली व्यक्ति जो लोगों को सर पर हथोड़ा मार कर उनकी अत्या कर रहा है तीन ना एक दूसरे से विप्रीत बात है दिवाग के ना बत्ती ओफ होगे लिए है अच्छी आईशपद बॉस हपुन जब किरट काका के साथ वो दारू पी ने गिए अच्छा तू दारू पी रहा था तूने तो कहा था कि तू सुधर गया नहीं हूँ वो तो कटी हुई है हाँ वो अच्छा चोटी उंगली कटी हुई है तब भी प्रतीत हुआता है कि उसकी चोटी उंगली कटी हुई है अब मिलाना हत्यारा सर्ब जिस वाच्मैन को जिंदाल ने नौकरी से निकाल दिया हो उसका इन मर्डियू से क्या लिन देना? प्रस्टनबाद में करना पर ले जा अजीत नाकपाल के बारे में जानकारी प्राप कर पर समन्तू चोकीदार का पता लगा जो करना है कर उसे कल अदालत में लेके आना जो कुम बश अजीत जी खृपया अदालत को बताएं क्या वेवसाय करते हैं? जी मैं एक आर्ट एजेंट हूँ नई पुरानी पेंटिंग्स, कल्प्टर्स, खरीदना बेज़ता हैं ये मेरा पेशा है अद्बुत बात है आपने अपनी आधियो धूरी पैचान दी वस्तविक्ता तो ये है कि आप कला के पुजारी होने के साथ-साथ हाथ की सफाई के भी पुजारी अर्थात आप ये जो गैलरीज हैं राजभवन, राजमहल, पुराने मंदिर यहां से मूर्टियां जो दुरलब है, मूल्यवान है चित्र इत्यादी की तश्करी करते हैं जब तश्करी संभव नहीं होता तो आप अपने कारीगर से उसकी कॉपी अर्थात नकल बनवाते हैं और बाजार में बेचते हैं लोगों को ठकते हैं क्या आप बक्वास कर रहे हैं आप बक्वास नहीं कर रहा हूँ आप उनसे बद्ला लेना चाहते थे गिन्तु आप जानते थे कि आप जिंदाल साहब का बाल भी बाका नहीं कर सकते इसलिए आपने एक योजना बनाई जिंदाल साहब के एक निकट के व्यक्ति को आपने अपने साथ शामिल किया, उसे भागिदार बनाया जिन्दाल साहब का वाच्वैन लेकिन इनका प्लान क्या था? हाँ, क्या प्लान था आपका, बताएंगे आप या रहे बताओ जो दूसरे शत्रू थे आप परिवर्तन जी उन्हें भी भसाँ प्रिके से मेरी कोई दुश्मनी नहीं है क्या यह सत्य नहीं कि आपने परिवर्तन जी को जो काम इन्हों ने किया था उसका मूल्य नहीं चुकाया जिन्दाल साहब को पीके का काम पसंद ही नहीं आया इसलिए उन्होंने पैसे देने से इंकार कर दिया तो इसमें मैं क्या कर सकता हूँ? आपने वैसा ही किया जैसा आपने सोचा था परिवर्तन जी के शत्रू की हत्या की और उस आरोप में इने फसाया और फिर जंदाल साब के हेलिकॉप्टर को उप्योग करके आपने पैरशूट द्वारा वो सर नकली सर प्रोस्थेटिक सर आपने धर्ती पे उतारे मिस्टर पाटर क्या आप ये कहना चाहते हैं कि उस वक्त अजीच जी भी हेलिकॉप्टर में मौजूद थे जी नहीं या योर उनर अजीच जी तो नहीं थे लेकिन खुशन जी थे वहां, उडा रहे थे हेलिकॉप्टर मिस्टर केडी, तुम इतने दावे के साथ कैसे कह सकते हो कि वो दोनों सर मिस्टर भूशन नहीं नीचे गिराये थे? मैं नहीं कह रहा है, और अजीद जी की बैंक की सुची और इनके फोन की सुची ऐसा कह लिए, जो आपकी मेज पर रखी हुई है पून की सुची के अनुसार, कई बार इन्होंने भूशन जी से वारतलाब और दो अलग-अलग समय इन्होंने इनके खाते से भूशन जी के खाते में दस लाख रुपय की रखम ट्रांसफर किये और रहाना हाँ, यह सच है कि मैं भूशन से लगातार मोबाइल पर बातचित कर रहा था और उसके अकाउंट में मैंने पैसे भी ट्रांसफर किये लेकिन वो इसलिए कि वो मुझे जिंदाल सहाब के आफिस से उटो निकाल कर देने वाला था जोकी इतली और जर्मेनी के आर्टिस्स की पेंटिंग्स थी और उसको अपने बीमार पिताजी के इलाज के लिए पैसो की सक्स जुरूद थी तो पैसो के लिए मैंने उससे एकाम करवाया जद साहब मैं गुनेगार हूँ आप जो भी चाहे सजा मुझे दे दीजे मैंने लेकिन किसी का खून नहीं किया है मैं मैं खूनी नहीं हूँ एडी तुम कुछ कहना चाहते हो यारॉनर आप अनुमती दें तो मैं अपने सहायक की प्रतिकशा करना चाहूंगा जो उस चौकीदार को लेकर आ ही रहा होगा जो उनके साथ ही थे बॉस बॉस अब उस तक मौस्ता उससे पहली किसे न उसको तफ़ा दिया देरे चपुन के हातों में उसने जान दी हूँ सर जंदाल के वाच्मन कभी मडर ठीक वैसे हीवा सर परवार शिकारी खुच शिकार बन गे चलो मेरे सर्थर सबसे बड़ा बिजनस्मान का किताब देना जाए तो किया आम लोगों को पहले भी बोल चुकी हूँ कि आप लोग ऐसे मिस्टा जिंदाल से नहीं मिल सकते हैं इंडर्ट बिल्कु करेक बोलें मैंडम अपुन ने आपको है इच बोला था लेकिन वहनता है अपुन दोस्त आप करते हैं एक बार आट ट्रेकरते हैं जी बिल्कुल सही बोल रहे है आपके दोस्त और सही समझें आप मिस्टर जिंदल से मिलने के लिए पहले उनका एपॉइंटमेंट लीजिए अच्छा वैसे माड़ाम, अपुन क्या पूशे रहा था? कि आप से मिलने के लिए किस से एपॉइंटमेंट लेना पड़े? क्या? वो क्या है ना? अपुन आएचा पीछे खड़े हुके आपके आँखे दिए आपके आखे, आपके आखे सागर से गहरी है जी चाहता है, जी चाहता है फोड़ के मौत ही निकालना मतलब बोले तो आपकी आइज रियल है, कि लेंज करने ले हैं आपने? अपकोर्स मेरी असली आखे है आपका इंकार, आपका गुछ से असा बस ले ना तो एक रार भी असली होगा मैठाव आज आपको लेखके अप उनको अप उनकी नानीमा की आद आगे सोगे लेकुन क्या करें? आज नानीमा पुनके आपके पासते हैं ना वह दूर चलेगे अपने बच्चा नोगों चूड़के चलेगे वह दूर चलेगे नानीमा, उपर गई मणा, उपर गई मणा नानीमा अडम, नीचे, आज़ तुर नोईचे, इतना उपर नीगे वह दूर नानीमा वह दूर नानीमा और फिर भी अडम, कॉल में में, में, आज़ से यू लुकेश, यह तहां जा रहा है? अब वह अरे, इसमें रोने बाल ही क्या बात है? तुमने तो बहुत अच्छा काम किया फ्लाइंग क्लब के लिए तुमने हेलिकॉप्टर उड़ाया अपने लिए पैसे कमाया और भूशन को भी तुमने हेलिकॉप्टर फ्लाइ करने के लिए दिया ताकि उसके फ्लाइंग आवर्स जमा हो सके इन शॉर्ट तुमने अपने और भूशन के जीवन में प्रकाश डालने की कोशिश की, अब थोड़ा प्रकाश इस केविन में भी डाल लेते हैं। तुम्हें पता है यह क्या है तो पूछो ना क्या है अरे यह एक लाइटर तुम्हें पता है इस लाइटर से तुम्हें क्या करना है नहीं तो पूछो ना क्या करना है इस लाइटर को तुम्हें पांच बार जलाना है यदि तुम काम्याब हो गए, तो तुम्हारे जीवन में एक नए जीवन की रोश्नी प्रकट होगी और यदि तुम काम्याब नहीं होगी तो इसी लाइटर से तुम्हारी चिता जलेगा नहीं मान तो मुझे गलती, मुझे पाफ करती चलो ठीक है, तुम्हें नहीं मारते हैं लेकिन तुम्हें मेरा एक काम तो करना ही होगा इस लाइटर को तुम्हें पाँच बार जलाना होगा यदि तुम पाँचों बार जला लिए, तो हम तुम्हें छोड़ देंगे और यदि तुमने पांचो बार नहीं चलाया, तो जिस उंगली से तुम इस लाइटर को जलाने की कोशिस कर रहे हो, वो उंगली मेरी हो जाएगा। एंगली मेरी हो, खर ऑढ़ उंगली हो, उंगली और ये मेरी तुमने तुमने लिए हो, जिस उंगली हो, जलाएगा। जिन्दाल की रेसेप्चर इसने बताया कि पूर्णा में जिन्दाल का एक नम कासम का अबावर्ची है अहां बस और कोई आद में नहीं हां आप उनको वह भी बता चरहा कि जिन्दाल का ना एक स्टाफ था उसका नाम जुनायत वासकर पागल खाने बंद है नाजीग में देखें मैं आपसे वादा करता हूँ मैं और मेरे बॉस आपका नाम अदालत में नहीं लेंगे जिन्दाल जिट को खबर भी लग गई ना मैंने उनके खिलाब मुग कोला है मेरे हाथ के साथ तेरी जबान भी कटवा देंगे आप नहीं चाते कि आपको न्याय मिले उस जिन्दाल को उसके किये की सजा मिले डरिये मादे मुझे बताईए ठीक है एक दिन चिन्दाल साब के खाने में मुझे मिर्ची कुछ जादा गिर गई थी उन्होंने मुझे बहुत मारा बहुत फिल्टा पर अगले दिन जब काम से में वापिस अपने घर गया तो मेरी वाइफ ने मुझे बताया कोई भी सब्जी वाला उसे सब्जी ही नहीं कुछ बेचना ही नहीं चाहता था वो सिर्फ हरी मिर्च बेचना चाहते थे और कुछ नहीं कितने दिनों तक ये चलता रहा मैं बेबस था मेरा बेटा भूख से तड़प रहा था खाली बेट वो नन्मी सी जान कब तक संगर्श करता और एक दिन बूख के मारे विचरा मिर्थी खा गया और कुछ दिनों मैं मर गया ये डिटिल मैं आपको नहीं दे सकते वैसे भी ये सब गलत बात है ये सब काम में नहीं करता अब उनको अरे ये के निचला बोले तो हजार उपया लेगा मूँ तरह अब उनको बता है ये जुने लिवा पर कितने सालों से जुने दे तिन साल से और शुने माया कि इससे पहले वह पर उसे दूसरे कंपणी में इससे अच्छा जॉब मिला तो जुने ने एक्सपूर मीडिया कंपणी के काम को छोड़ दिया और वहां जाकर जॉइन कर लिया जॉब जॉइन करने कर ठीक एक मैने बादी उसे घर में बहुत बड़ी चुरी हो गया उसके लाखों रुपय ग गेडी साब आप बहुत ही व्यस्ट वकील है इसलिए चाय पानी पिलाकर मैं आपके वक्त को बरबाद नहीं करूँगा बताई क्या सच्चाई पता कर लिया आपने मेरे बारे में बस जन्दाल साब के वल इतना ही पता चला है कि आप बहुत ही परपीड़ित प्यक्ति है दूसरों को दुख देने में कश्ट देने में आपको आनन्द मिलता है मुझे और भी आनन्द आए यदि आप मुझे खुल कर बताएंगे अब समझने समझाने को रहा क्या है आपने अपने दाजाजी का मुखोटा बनवाया शिल्पकार से आपको वो मुखोटा भाया नहीं तो आपने शिल्पकार को डंड देने की ठाननी मैं आपकी भाशा की दाद देता हूँ लेकिन आप जो मुझ पर आरोप लगा रहे हैं वो मेरे समझ से परे है सर्वब रधम तो आपने उस बेचारे शिल्पकार को परिवर्तन को दड़पाना शुरू किया वापका जो विश्वस्निया चौकिदार था उसकी सायत अलेकर उसे तो मैंने बहुत पहले ही नौकरी से बाहर कर दिया था वो भी तो ढोंगी था जिंदाल साब ताकि संदेह की सुई आपकी उनना चाहे लेकिन न जो किया आप ही ने किया पहले सारे दुश्मनों की अत्या किया कि उसके पूर उनके मुखोटे प्रोस्थेटिक चहरे जो बेचारे परिवर्तन के हाथों बनवाए गए थे उन्हें हवाई छत्री द्वारा धर्ती पर भेजा ताकि बेचारे परिवर्तन पर लोग संदेह करे बेचारे परिवर्तन को कहा पता था कि उससे प्रोस्थेटिक चेहरे नहीं बनवाये जा रहे उससे स्वेम उसकी मुत्यूखी देखा कशिल बांकन कराया जा रहे कि नहीं ऐसा होने नहीं दूआ बचांगा उसे वैसे आप कमाल के वकील है आखिर आपने पता लगा ही लिया कि पीके को किसने फसवाया और क्यों फसाया क्या कहा था आप में पर पीडित यानि कि सैडिस्ट मुझे बहुत अच्छा लगता है जब कोई मुझे फसाने की कोशिस करता है लेकिन फसा नहीं पाता है मत करो कोई फैदा नहीं इस ओफिस में एलेक्ट्रो मैगनेटिक गाजेट्स लगे हुए है यहां रेकॉर्डर, लैप्तॉप, फोम, कुछ भी नहीं चलेगा और वैसे लिए तुम मेरे इस बयान को रेकॉर्ड नहीं कर पाऊगे कुछ ठंडा मगाऊं तुमारे लिए रेकॉर्ड नहीं कर पाया तो क्या हुआ कल लाइव रेकॉर्डिंग होगी अदालत में आपने जितने भी लोगों को परिशान किया सब आपके खिलाफ गभाई देंगे आपको ठंडा नहीं, दूद पीने की जर्रत है वो भी बॉटल बाली कितने भोले बच्चे हो तो एक गल्ती कर दिया आपने केडी साब जिन जिन लोगों ने मेरे खिलाफ बयान दिये थे उनके बयान रेकॉर्ड कर लेना चाहिए था क्योंकि अब तो आप करवा नहीं पाऊगे क्योंकि मुर्दे बयान नहीं देते है केडी साब अब तो आप जानी गए है मेरा स्वभाब कैसा है मुझे लोगों को तडपा तडपा कर मारने को बहुत मजा आता है मुझे अभी भी बहुत मजा आ रहा है आपकी अंदरूनी तडप को देखके क्योंकि आप अच्छी तरसे जानते हैं कि मैं गुनेगार हूँ लेकिन फिर भी आप कुछ नहीं कर पाएंगे क्योंकि मैं इस देश के कानून से बहुत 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 आँ ठीका आपने चिताल साथ बहुत बड़े है विशाल बहुत पुरातन कहानी है सुनियों के आपने हाथी चिती से बहुत बड़ा होता है लेकिन अगर है चिती हाथी के सून में खुच जाए आगे की कहानी तो जानते हो गया शहर में एक बार फिर पैराशूट द्वारा टक्दिक कटे हुए सर की लैंटिक हुई है और ये बताना ज़रूरी होगा कि इस बार ये कटा हुआ सर किसी अंजान शक्स का नहीं है बलकि देश के जाने माने उद्योग पतीश्री राज जिंदाल जी का है दिल को दहला देने वाली बात तो ये है कि आज तक खोपड़ी तोड हत्यारे ने जिसकी भी नकली कटे हुए सर आस्मान से जमीन पर भेजे है उनका खून भी किया है क्या इस बार भी खोपड़ी तोड रास्ट जिंदाल जी की हत्या करने में काम्याब होग पाएगा खोपडी तोड हत्यारे नेती है देश की सुरक्षा तंत्र को पढ़े चुनौती अब क्या होगा रास्ताल जीता नहीं मुझे कोई पोलिस प्रडेक्शन नहीं चाहिए रखो फोन केटी पाठक मुझे फासने की कोशिश की तुमने चीटी हो तुम चीटी मसल के रख दूँगा मैं तुझे मसल के रख दूँगा बोले तो बॉस आप उनको आपको ये प्लान थोड़ा समझ मेली है समझ सिंपल है केटी से ने जिंदाल को उसी के प्लान में फसाया अगर चौबिस घंटे में जिंदाल का खून नहीं होता है तो ये क्लेर हो जाएगा कि जिंदाली खूनी है जिंदाल आँ जिंदाल साब बोले केडी पाठक अब तक सुना थो भगवान ने तुम्हें एक्स्ट्रा दिमाग दिया है लेकिन आज देख भी लिया और महसूस भी कर लिया तुम्हारे ऐसे होशियार खिलाडी के साथ खेल खेलने में बहुत आनंद आएगा बहुत आनंद बड़ा खुश और उत्तेजित सुनाई दे रहा था चिंदाल कुछ तो परबड़ है या तूरना पड़ेगा उसे घर पर और आफिस में तो मिलेगा नहीं पर श्रमन पता लगा का है ठीक लाश को कितने बज़े और कहां पहुचाना है पता है न जी सर देगें किसकी लाश को कहां पुचाना है ये तो आपने बताया है नहीं दो घंटों के बाद आना सब कुछ खुद वाकुद मालूम पड़ जाएगा जा जा भेजदो से अन्या रेड़ी रेड़ी को उड़ा दो जरा भी गल्ती की तो मेरे आदमी तुम्हें पैसे नहीं देंगे केड़ी पाथक सारे केसिस तुम्ही नहीं जीतो गए चलो जल्दी करो उड़ाओ मेरे खौबडी को जल्दी करो मैंने कहा वरना वो केड़ी पाथक यह प्रूफ कर देगा कि उन चारो आदमियों को मैंने ही मरवाये था मारो मुझे तन तो आपको मिलेगा लेकिन इस तोड़े से नहीं तो श्रमन ने बना के दिया सा थर्मोपॉल का यह सॉरी तकलिय तोड़ा है अब बया आपका माथा फोड़कर आपको डंड नहीं देंगे शूली पर लटका कर डंड देंगे नयादीश मोहते है अदालत पे क्या हुए यह आखे फाड़ फाड़ कर आप क्यों देख रहे हैं अच्छा आप सोच रहे हैं कि मैं यहां कैसे यहां तो उसे होना चाहिए था वह जो आपका प्रख्याता माथाट तोड पत्यारा जो है तो उक्वाई है कि उसको हमने बहरी दर लिया और बांद के रखा हुआ है आपके साथ में ही लेकर जाएंगे चोकी अब यह सोच रहे होंगे आप कि कैसे पता चला मुझे तो वो जो मेरा सायक है जिसे आप दूद पिलाने वाले थे वो दूद पी चुका पुद्धी आ चुकी उसे उसी के कहने पर हमको यह ध्यान आया कि यह देखिए आपने जो अपने आफिस में वो जो इलेक्ट्रो मेगनेटिक यंत्र लगा रखे है अब अपने मोबाइल फोन में तो आपने वो यंत्र लगाया नहीं था पुलीस की सहायता से हमने आपकी सारी बाते सुन ली और आकर के आपके माता फोड़ा क्यारे को धर लिया और उसकी जगे मया गया और यह जो बयान आपने अभी अभी दिया वो भी इस पश्टूप से जिन्दाल सहाव यहां भी कोई इलेक्ट्र मेगनेटिक यंत्र तो लगे नहीं तो वो भी मैंने अपने मुबाइल फोन में दर्च कर लिया अरे जिन्दाल सहाव रुकिये कहा जा रहे हैं वाजर है यह नकली है लेकिन पूलीस असली है मेरे भाई हाँ तो जिन्दाल जी साथ चले हां ले चले अब चलिये कारागार में बैठकर अपना ही माथा भूड़ना यह सोचकर की कि क्या सोचा था और क्या हो गया हाँ क्या हा अपना है क्या हास ожд남